प्याज फसल के अंदर सबसे ज़्यादा किसानों को परेशान करने वाली बीमारियों में से एक थ्रिप्स अटैक। अगर समय रहते अपन इसको अच्छे से कंट्रोल ना कर पाए तो इससे हमारा जो उत्पादन होता है लगभग 50 परसेंट तक कम हो सकता है। दोस्तों, अपन देख रहे होते हैं जब हम रबी सीजन के अंदर प्याज की बुआई करते हैं दिसंबर महीने में या जनवरी महीने में, और मौसम जब तक ठंडा होता है, जब तक हमारे मौसम के अंदर कुछ ठंड होती है, तब तक हमारी फसल बहुत शानदार चल रही होती है, बिल्कुल हरी भरी फसल हमारी दिखाई देती है। अपन उस टाइम पर चाहे स्प्रे 10 दिन में करें, 15 दिन में करें या 20 दिन में, लेकिन जैसे जैसे मौसम के अंदर बदलाव होता चला जाता है, जैसे जैसे फरवरी का महीना आता है, उसके बाद मार्च और अप्रैल का महीना आता है, टेम्परेचर वो अप हो जाता है, रात और दिन के टेम्परेचर के अंदर असमानता हो जाती है, या फिर मौसम के अंदर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बन जाता है। अपने पश्चिम विक्षोभ की वजह से जो अपन देखते आ रहे हैं 2-3 सालों से कि मौसम लगातार बिगड़ता रहता उन दिनों में, फरवरी मार्च अप्रैल के महीने में कभी बादल हो जाते हैं, कभी खुल जाता है, कभी बूंदाबांदी आने लग जाती। इस वजह से अपन देख रहे हैं 2-3 सालों से थ्रिप्स का जो अटैक प्याज फसल में सबसे ज्यादा उत्पादन को प्रभावित कर रहा है। तो दोस्तों, मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को अपन थ्रिप्स को फ्री के अंदर कैसे खत्म करें, बिल्कुल बगैर कोई पैसा लगाए थ्रिप्स पे किस तरह से कंट्रोल करें, उसी के साथ अपन जैविक विधि से, जो किसान भाई ऑर्गेनिक खेती करते हैं तो जैविक विधि से अपन थ्रिप्स को किस तरह से कंट्रोल करें, और इसके अलावा अपन रासायनिक विधि से किस तरह से थ्रिप्स को कंट्रोल करें। और जो मैं आप लोगों को टेक्निकल बताऊंगा, अगर आप अपनी फसल के अंदर उनका स्प्रे करते हो तो कोई कारण नहीं होगा दोस्तों आपके खेत के अंदर थ्रिप्स वो दिखाई दे जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रपाल यादव स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh Ki Jaan Hamare Kisan चैनल पर। किसान भाई, जितने भी किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए या जिन किसान भाइयों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक हमारी बातें पहुंच सके। हाँ तो दोस्तों, मैं अपनी फसल के अंदर कौन कौन से टेक्निकल यूज करता हूँ वो सभी जानकारी आज आप लोगों को मैं बिल्कुल एकदम लाइव दिखाऊं। जितने भी टेक्निकल मेरे पास मेरे घर के ऊपर रखे हुए थे, जिनको मैं प्याज फसल में विशेष रूप से यूज करता हूं, और वो भी थ्रिप्स पर, क्योंकि अक्सर किसानों की शिकायत होती है टेक्निकल जो आप बताते हो हमारी समझ में नहीं आता, आप सीधे प्रोडक्ट बताया करो। साथ ही साथ दोस्तों, अपन जो टेक्निकल बताते हैं, बहुत से जो खाद बीज विक्रेता भाई हैं वो किसानों को कुछ ऐसी कंपनियों को टेक्निकल पकड़ा देते हैं जिनका रिजल्ट ही नहीं मिल पाता है। तो मैं आज आप लोगों को बताऊंगा कि आप इनको लाके अपने खेतों के अंदर यूज कीजिए, इनका बेस्ट रिजल्ट है। तो दोस्तों, सबसे पहले अपन बात करेंगे अपनी प्याज फसल में हम बगैर पैसे लगाए थ्रिप्स को किस तरह से नियंत्रण करें। तो आप सिंचाई व्यवस्था से अपने खेत के अंदर थ्रिप्स को नियंत्रण कर सकते हो। आपने भी देखा होगा, आपके आसपास भी देखा होगा, जिन खेतों के अंदर स्प्रिंकलर सिस्टम से सिंचाई की जाती है उन खेतों के अंदर थ्रिप्स की जो समस्या है वो बहुत कम देखी जाती है। अगर उनमें माइनर कोई थ्रिप्स की प्रॉब्लम आ भी जाती है तो वो हल्के फुल्के टेक्निकल से बहुत अच्छे से कंट्रोल हो जाती है। तो जिन खेतों के अंदर फ्लड इरिगेशन से मतलब नीचे खुली सिंचाई व्यवस्था से प्याज फसल ली जाती है, उनके अंदर थ्रिप्स से बहुत ज़्यादा लगी हुई होती है। और जिन खेतों के अंदर स्प्रिंकलर सिस्टम से प्याज फसल के अंदर सिंचाई की जाती है, उन खेतों के अंदर थ्रिप्स की समस्या लगभग 70 से 80 परसेंट वो केवल और केवल इरिगेशन सिस्टम से ही खत्म हो जाती है। तो कोशिश कीजिए आप अपनी फसल के अंदर स्प्रिंकलर सिस्टम से सिंचाई कीजिए। तो जो किसान भाई प्याज की खेती जैविक विधि से कर रहे हैं, ऑर्गेनिक विधि से कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं बताऊंगा, आप सबसे पहले तो सुबह के टाइम में राख अपने खेतों के अंदर छिटक विधि से और बुरकाव कर दीजिए। अगर आपको स्प्रे करनी पड़े तो उसके लिए नीम ऑयल, नीम ऑयल के आप अपने खेतों के अंदर, अपनी फसल के अंदर स्प्रे कर दीजिए, आपके जो थ्रिप्स है उसके ऊपर कंट्रोल मिल जाएगा। बात करेंगे दोस्तों रासायनिक विधि से अपन थ्रिप्स को किस तरह से कंट्रोल करें, तो उसके लिए जब आपकी प्याज फसल लगभग 20 दिन की लगाई हुई हो जाए, जब आप शुरुआत में प्याज को लगाते हो अपने खेतों के अंदर, तो 20 दिन से और 35 दिन के बीच में जब आप पहली स्प्रे कर रहे हो, उस टाइम पर जो आपको स्प्रे करनी है उसके अंदर इंसेक्टिसाइड के अंदर आपको अल्फा मैथ्रिन, जो बायोस्टड कंपनी का स्टॉप के नाम से आता है, अल्फा मैथ्रिन बहुत शानदार टेक्निकल है, प्याज फसल में बहुत बढ़िया इसके रिजल्ट मिलते हैं। साथ ही आप मोनोक्रोटोफोस, जिन स्टेट के अंदर मोनोक्रोटोफोस बैन नहीं है, आप मोनोक्रोटोफोस ले लीजिए। अल्फा मैथ्रिन, मोनोक्रोटोफोस, इसी के साथ आप अगर फंजीसाइड यूज करना चाह रहे हो तो आप मैनकोजेब एम पैंतालीस या फिर आप एंट्राकोल प्रोपिनेब जिसके अंदर आता है, इनकी स्प्रे कर दीजिए। लगभग आप 35 दिन तक सेफ हो जाओगे। इसी स्प्रे से जितने भी इंसेक्ट शुरुआती चरण में आएंगे आपकी फसल पर, वो सभी खत्म हो जाएंगे। उसके बाद आप जब दूसरी स्प्रे कर रहे हो, पहली स्प्रे करने से लगभग 15 दिन बाद, तो दूसरी स्प्रे में दोस्तों आपको लेना है प्रोफेक्स सुपर, जिसके अंदर परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन आता है। मैं आप लोगों को दिखाऊं, परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन प्रोफेक्स सुपर जो मैं स्प्रे करता हूं, इसके रिजल्ट प्याज फसल के अंदर बहुत शानदार है। वो थ्रिप्स के अगेंस्ट भी बढ़िया है, वो जितनी भी इल्लियाँ आती है प्याज फसल के अंदर उनके अगेंस्ट भी इसके रिजल्ट बहुत शानदार है। इसी के साथ आप दूसरी स्प्रे के अंदर आप लीजिए एसीफेट। एसीफेट में दोस्तों अगर आप खाली एसीफेट ले रहे हो वो भी बढ़िया है। अगर आप एसीफेट और इमिडाक्लोप्रिड का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो लांसर गोल्ड के नाम से आती है यूपीएल कंपनी का, आप इन दोनों को अपने खेत के अंदर यूज कर सकते हो। इसी के साथ आपको जो फंजीसाइड में लेना है उसके अंदर आप साफ पाउडर ले सकते हो, या फिर आप साफ के अलावा एफिनेट मिथाइल जो रोको के नाम से आता है, इसको आप यूज कर सकते हो इन्हीं के साथ, बहुत शानदार रिजल्ट मिलेंगे। ये जो दूसरी स्प्रे होगी दोस्तों वो 35 दिन से और 50 दिन के बीच में होगी, बहुत गजब रिजल्ट मिलेंगे। आपके खेत के अंदर लगी हुई थ्रिप्स है वो ये हल्के टेक्निकल हैं, यही कंट्रोल कर देंगे। इसके बाद जब आप तीसरी स्प्रे करने जा रहे हो अपने खेत के अंदर, तीसरी स्प्रे मतलब 50 दिन से और 65 दिन के बीच के अंदर, तो उस टाइम पर आप थोड़ा टेक्निकल है थोड़ा ऊंचे की तरफ चलिए। मैं आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों, सबसे पहले अपन जब स्प्रे कर रहे होते हैं उस टाइम पर हमारे खेतों के अंदर अच्छे से नमी होनी चाहिए, हमें सिंचाई करके और तब स्प्रे करनी है। साथ ही साथ स्प्रे करें जब अपन, तो एक बार स्प्रे अपन उत्तर से दक्षिण करें तो दूसरी जो स्प्रे कर रहे होते हैं वो अपन को दक्षिण से उत्तर की तरफ आना है, या फिर पूरब से पश्चिम तो पश्चिम से पूरब की दिशा जाना है। तीसरी स्प्रे जब अपन कर रहे हैं दोस्तों, उस टाइम पर अपन को लैम्बडा साइलोथिन जो कराटे के नाम से आती है, उसी के साथ आप प्रोफैक सुपर परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन साइपरमेथ्रिन में बार बार क्यों बता रहा हूँ, ये लगभग आपको तीन स्प्रे तक कंटिन्यू रखना है। इसके रिजल्ट है ना प्याज फसल में बहुत बढ़िया मिलते हैं। मैं आपको एक बार फिर बता रहा हूँ, आप तीसरी स्प्रे के अंदर लैम्बडा, उसी के साथ आप परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन और इसी के साथ आप इमामेक्टिन बेंजोएट ये मिला सकते हो, क्योंकि तब तक जो मौसम हो है वो गर्म हो जाएगा और गर्म मौसम के अंदर इमामेक्टिन है वो बहुत बढ़िया शानदार काम करेगा। इसी के साथ दोस्तों अपन को मिलाना है जो फंजीसाइड, फंजीसाइड में अपन को मिलाना है इस टाइम पर या तो आप थाइफेनेट मिथाइल रोको मिला सकते हो, या फिर इसके अलावा या फिर आप प्लूटोन ले सकते हो। प्लूटोन के अंदर एजोक्सिस्ट्रोबिन और मैनकोजेब दोनों, ये भी प्याज फसल के अंदर इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। या फिर आप इनके अलावा फोलिक्योर जिसके अंदर टेबुकोनाजोल आता है पच्चीस परसेंट, आप वो ले सकते हो। इसके बाद दोस्तों जब हमारी फसल लगभग पिचहत्तर या अस्सी दिन की हो जाती है, उस अवस्था में अपन देख रहे होते हैं दिन का मौसम है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो उस टाइम पर जब गर्म मौसम है थाइमेथोक्सोम जो एक्टारा के नाम से आता है वो ले लीजिए। इसी के साथ आप पोलिस जो घाड़ा कंपनी का आता है जिसके अंदर फिप्रोनिल और इमिडाक्लोरोपिड, उनके साथ आप फंजीसाइड के अंदर या तो बायर कंपनी का नेटिव हो जिसके अंदर टेबुकोनाजोल और ट्राइफ्लोक्सिस्ट्रोबिन आता है, या फिर आप इसी के साथ कोई दूसरा टेक्निकल जैसे कि सिंजेंटा कंपनी का एमिस्टार टॉप आता है जिसके अंदर एजोक्सिस्ट्रोबिन और डाइफेकोनाजोल आता है, इसको ले सकते हो। इसके बाद जब अपन अगली स्प्रे करें दोस्तों पांचवी, अगर आपके खेतों के अंदर जबरदस्त तरीके से थ्रिप्स से कंट्रोल हो ही नहीं रही, आप उस टाइम पर डाउ कंपनी का डेलीगेट, डेलीगेट के साथ आप फंजीसाइड की अगर बात करें तो आप अडामा कंपनी का कस्टोडिया वो यूज कर सकते हो। डेलीगेट और कस्टोडिया का आप आखिरी में स्प्रे कीजिए। स्प्रे जब कीजिए जब आपके खेत के अंदर थ्रिप्स से बहुत ज़्यादा हो, या फिर डेलीगेट के अलावा आप बेनिविया जो एफएमसी कंपनी का बेनिविया आता है उसको आप अडामा कंपनी का कस्टोडिया उसके साथ यूज कर सकते हो। स्प्रे है वो बिल्कुल जैसे आपकी फसल की स्थिति, जैसे शुरुआती चरण में छोटा पौधा होता है उसके बाद बढ़ता चला जाता है, वैसे वैसे पानी की जो मात्रा वो भी बढ़ती चली जाएगी और आप भी धीरे धीरे स्प्रे करोगे। शुरुआत में थोड़ा तेजी से कर सकते हो, छोटा पौधा, उसके बाद पौधा बड़ा होने के बाद आप बिल्कुल धीरे धीरे करते चलो। आराम से जितने स्प्रे करोगे उतनी ही आपके इंसेक्टिसाइड है वो पौधे की गोब में जाएगी, मतलब प्याज की गोब में जाएगी। गोब में जाने के बाद जितनी भी थ्रिप्स होगी ना अंदर तक वो चली जाएगी। और ये कुछ सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड है, कुछ कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड, इनको यूज कर लीजिए, आपके खेत के अंदर थ्रिप्स की समस्या है बिल्कुल नहीं होगी, आपको उत्पादन बहुत शानदार निकलेगा। धन्यवाद।